नमस्कार दोस्तों, बहुत सारे पेशेंट आते हैं एक समस्या लेके, कहते हैं डॉक्टर साहब ये बाँह ऊपर नहीं कर पा रहे हैं, बाँह को पीछे नहीं कर पा रहे हैं। इसके कारण से कपड़े पहनने में दिक्कत होती है, बालों में कंघी करने में दिक्कत होती है, बहुत सारा इलाज करा चुके हैं, बहुत सारी सेकाई करा चुके हैं, फिर भी कोई राहत नहीं मिल रही है। जैसे ही बाँह ऊपर करने की कोशिश करते हैं एकदम दर्द से प्राण निकल जा रहे हैं। आज हम लोग इसी बीमारी के बारे में बात करेंगे कि ये किन कारणों से होता है, क्या इसका लक्षण होता है और कुछ मुख्य होम्योपैथिक दवाओं के बारे में बात करेंगे। मैं Dr.O.N.Singh, homeopathic physician, मेरे YouTube channel Om Homoeo Care में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर कर दें ताकि और लोगों को बहुत फ़ायदा हो सके। तो आइए शुरू करते हैं। आज हम लोग बात करेंगे frozen shoulder के बारे में। इसको एडहेसिव कैप्सुलाइटिस भी कहा जाता है। जैसे सामान्यतः आपका कंधा फ्री होता है, आप आराम से इसको घुमा सकते हैं। कभी-कभी कुछ लोगों में क्या होता है कि कंधे को ऐसे जैसे घुमाते हैं बहुत तेज़ी से दर्द होता है, जैसे लगता है कि ये जाम हो गया है। नाम से जैसा आपको लग रहा है फ्रोजन मतलब जमा हुआ, शोल्डर मतलब कंधा। इस कंधे को आपको मोशन कराने में आपको बहुत दिक्कत होती है, जैसे लगता है कि ये जाम हो गया है। frozen shoulder के लक्षण धीरे धीरे शुरू होते हैं। शुरुआत में तो लगता है कि जैसे कंधे में हल्का सा दर्द है, लोग इग्नोर करते हैं कि अरे कुछ नहीं, हल्का दर्द हो रहा है। धीरे धीरे कंधा आपका जाम होने लगता है और शुरुआत में आप यहाँ तक हाथ ले जा पाते हैं, फिर आप धीरे धीरे आपका हाथ जो है इससे ऊपर नहीं जा पाता है। कुछ स्थितियों में थोड़ा सा भी हाथ उठाने पे आसानी दर्द होता है। मतलब ये बीमारी आपको धीरे धीरे आपके ऊपर असर करती है। समय के साथ साथ कंधा पूरा घुमाना बहुत मुश्किल हो जाता है। सामान्यतः यह बीमारी 40 साल से 60 साल की उम्र के लोगों में ज़्यादा होती है, विशेषकर महिलाओं में यह बीमारी काफ़ी ज़्यादा होती है। अब हम लोग कंधे के बनावट के बारे में कुछ बेसिक बातें जानेंगे, जिससे हम लोग को frozen shoulder क्यों होता है और उसके इलाज के बारे में काफ़ी सहयोग मिलेगा। जैसे हमारा कंधा बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट होता है एक, हमारे कंधे को बनाने में तीन मुख्य हड्डियां भागीदार होती हैं। जैसे हमारे ऊपरी बाजू में एक हड्डी होती है ह्यूमरस जिसको बोलते हैं, एक और हड्डी होती है स्कैपुला जो पीछे होती है, और एक हड्डी होती है क्लेविकल। ये तीनों हड्डियां मिलके हमारे कंधे के जोड़ को बनाने में सहयोग करती हैं। बॉल एंड सॉकेट समझ लीजिए कुछ इस प्रकार का ज्वाइंट होता है। जैसे इसमें एक सॉकेट दिख रहा है आपको और एक आपके कंधे की ऊपरी हड्डी का जो सिर बोलेंगे या हेड बोलेंगे ऐसे फिक्स होता है और आसानी से देख रहे हैं आप चारों ओर आप अपने बाजू को हिला घुमा सकते हैं। इसी प्रकार आप अपना कंधा भी आसानी से चारों ओर घुमा सकते हैं, दाएं बाएं आगे पीछे, आपको कोई दिक्कत नहीं होती है। आपकी बांह की जो हड्डी ह्यूमरस, इसका जो हेड होता है जैसे ये है, आपके शोल्डर में जाके फिट होता है, जिससे आप आसानी से इसको घुमा सकते हैं। इस हड्डियों के ज्वाइंट के ऊपर स्ट्रॉन्ग कनेक्टिव टिश्यू का कैप्सूल बना होता है जिसको शोल्डर कैप्सूल कहते हैं। इसमें आसानी से आपका बाजू मूव कर सकता है।
इसके अंदर एक लुब्रिकेंट जैसा होता है जिसको सिनोवियल फ्लूइड बोलते हैं, जिसके कारण से ही आसानी से आपकी बाजू मूव कर सकती है। अगर सब कुछ सही रहता है तो हम लोग आसानी से दिनचर्या कार्य करते हैं, आसानी से अपने बाजू घुमाते हैं। कभी-कभी क्या होता है, इस शोल्डर कैप्सूल में स्टिफनेस यानी कड़ापन आ जाता है, या या सिनोवियल फ्लूइड होता है जो लुब्रिकेंट का काम करता है, उसकी मात्रा कम हो जाती है, जिसके कारण से हमारे हाथ के मूवमेंट में दिक्कत होने लगती है। हम हाथ ऊपर नहीं उठा पाते हैं या घुमा नहीं पाते हैं या पीछे नहीं कर पाते हैं। हमारे शोल्डर में अकड़न हो जाती है, भारीपन हो जाता है, दर्द बना रहता है। इस बीमारी के तीन स्टेज होते हैं। पहले स्टेज को फ्रीजिंग स्टेज बोलते हैं। इसमें धीरे धीरे करके कंधे में दर्द शुरू होता है और दर्द धीरे धीरे बढ़ने लगता है और बहुत ज़्यादा हो जाता है। हाथ का मूवमेंट धीरे धीरे कम होने लगता है। ये स्टेज करीब करीब एक से डेढ़ महीने तक रहता है और दर्द एक लेवल तक बढ़ जाता है और आपको दिक्कत होने लगती है हाथ को उठाने में। दूसरे स्टेज को कहते हैं फ्रोजन स्टेट। इस स्टेज में क्या होता है, दर्द तो आपका कम हो जाता है धीरे धीरे। आप ऐसे सामान्यतः बैठे हैं तो आपको दर्द नहीं होगा, लेकिन जब आप हाथ उठा रहे हैं एक लेवल के बाद बहुत तेज दर्द होगा, लेकिन चुपचाप बैठे हुए दर्द नहीं होगा। लेकिन इस स्टेज में क्या होता है, हाथ की जो मूवमेंट होती है वो लिमिट या कम होने लगती है। जैसे पहले आप यहाँ तक हाथ उठा पाते थे, अब नहीं उठा पाते हैं, यहीं से उसके ऊपर नहीं उठा पा रहे हैं, अकड़ जा रहा है, अकड़न बनी रहती है बराबर। तीसरे स्टेज को कहते हैं थाइंग स्टेट। इस स्टेज में क्या होता है, बहुत से मरीजों में देखा जाता है कि काफ़ी लंबे समय तक, छः महीने तक, साल भर तक रहने के बाद अपने आप ये बीमारी एक्सरसाइज करने पे या अपने आप, कई लोग कहते हैं छः महीना तक था, साल भर तक था, अपने आप ये बीमारी खत्म हो गई, हाथ अपना मूवमेंट करने लगा। कुछ लोगों में ठीक हो जाती है, लेकिन बहुत से लोगों में नहीं ठीक होती है, बहुत लंबे समय तक रहती है और बहुत ज़्यादा परेशान करती है। इसलिए आप लोग को निश्चित तौर से इस बीमारी का इलाज समय रहते ही, अगर दर्द आपको तुरंत शुरू हो रहा है, हाथ के मोशन में थोड़ी भी आपको दिक्कत लग रही है, तो इसको इग्नोर ना करें, इसका इलाज तुरंत कराएं। और होम्योपैथी में इसका बहुत ही अच्छा इलाज है। अब हम लोग जानेंगे किन मुख्य कारणों से frozen shoulder हो सकता है। वैसे कुछ बहुत ज़्यादा नहीं पता है frozen shoulder के कारणों के बारे में, फिर भी जो मुख्य कारण है उसमें एक है इमोबिलाइजेशन। जैसे अगर किसी आदमी का हाथ में फ्रैक्चर हो गया और बहुत दिन तक हाथ ऐसे बांध के है, तो उसके कारण से क्या होता है, आपके शोल्डर में, में कड़ापन आ जाता है, जिसके कारण से हाथ के जब आप ठीक हो जाते हैं तो हाथ के मोशन करने में आपको दिक्कत होने लगती है। और डायबिटीज़ के मरीजों में अगर frozen shoulder हो गया तो उसको ठीक होने में भी काफ़ी दिक्कत होती है, बहुत लंबे समय तक चलता है। अक्सर देखा गया है कि हृदय की बीमारी हो या किसी की थायराइड संबंधित समस्या हो, उसमें भी frozen shoulder के लक्षण बहुत जल्दी आते हैं। अब हम लोग इस वीडियो के बहुत इंपॉर्टेंट हिस्से में आ गए हैं, frozen shoulder के लक्षणों के बारे में जानेंगे। frozen shoulder में क्या होता है, शुरुआत में कंधे में हल्का दर्द शुरू होता है। वो दर्द यहाँ हो सकता है, गर्दन के पिछले हिस्से में हो सकता है या बाजू के ऊपरी हिस्से में हो सकता है। शोल्डर में दर्द होने के साथ साथ होता है मरीज हाथ को ऊपर नहीं ले जा पाता है आसानी से, बहुत दर्द सह के ऊपर हाथ ले जा पाता है और हाथ को मोशन करने में, घुमाने में उसको बहुत आसानी दर्द होता है।
शुरुआत में तो हाथ को ऊपर ले जाता है, दर्द होता है, फिर भी ले जा सकता है। धीरे धीरे मोशन इसका लिमिट हो जाता है। पहले पता चलता है कि हाथ यहाँ तक ले जा पा रहा है, फिर यहीं तक ले जा पा रहा है। ऐसे भी पेशेंट देखे मैंने कि हाथ का मोशन बस इतना ही है, थोड़ा सा हिला पा रहा है हाथ। सामान्यतः तो देखा गया है कि एक ही हाथ में ये समस्या होती है, लेकिन आगे बढ़ चलते चलते अगर इलाज ना सही से कराया जाए, कभी कभी एक हाथ है और दोनों हाथ में भी frozen shoulder हो जाता है, दोनों हाथ आदमी नहीं घुमा पा रहा है। सोचिए कितनी बड़ी समस्या है। सामान्यतः जब बीमारी पूरी तरह से हो जाती है तो देखा जाता है कि चुपचाप ऐसे बैठने पे दर्द नहीं होता, लेकिन जैसे ही पेशेंट हाथ उठाने की कोशिश करता है बहुत तेज दर्द होता है, हाथ नीचे कर लेता है, कहता है बस ऐसे ठीक है। यह भी देखा जाता है जिस बाह में दिक्कत होती है उस तरफ गर्दन के पिछले हिस्से में ऐसे लेके यहाँ भी दर्द होता है। हाथ नहीं उठा पाने के कारण मरीज जो है दिनचर्या का कार्य भी नहीं कर पाता है, पेशेंट शर्ट तक नहीं पहन पाता हाथ ऐसे उठा के, महिलाएं कंघी नहीं कर सकती हैं। इस बीमारी के प्रति आप सतर्क रहें और समय रहते ही इलाज करा लें। अब हम लोग बात करेंगे frozen shoulder या कंधे में जकड़न और दर्द के कुछ मुख्य homoeopathic medicine के बारे में। तो पहली मुख्य मेडिसिन है सेंगुनेरिया कैनेडेंसिस या सेंगुनेरिया कैन भी जिसको कहते हैं। अगर आपके कंधे या बाजू के ऊपरी हिस्से में दर्द हो रहा है और थोड़ा सा भी मोशन करने पे या हिलाने डुलाने पे बहुत तेज़ दर्द हो रहा है, साथ में भी अगर टच भी कर रहे हैं हल्का सा तब भी आपको बहुत तेज़ दर्द हो रहा है, और ये दर्द आपको रात के समय में अगर बढ़ जा रहा है और लेटने पे आराम करने पे ये दर्द में आराम मिल रहा है और हिलाने डुलाने पे बहुत तेज़ से दर्द बढ़ रहा है, तब आप सेंगुनेरिया कैन मेडिसिन के बारे में सोच सकते हैं। दाहिने कंधे में दर्द के साथ साथ अगर सर के पिछले हिस्से में अगर दर्द हो सकता है इसमें, अगर ये लक्षण है तो सेंगुनेरिया कैन मेडिसिन दी जा सकती है। अगर ये लक्षण है तो सेंगुनेरिया कैन 30 में सुबह शाम दो दो बूंद एक वीक तक लेने पे आपको दर्द में काफ़ी राहत हो सकती है। अगर आराम लगता है तो सेंगुनेरिया कैन को लंबे समय तक यूज करें, आपको कंधे के दर्द में काफ़ी राहत मिलेगी। कंधे में जकड़न और दर्द की दूसरी मुख्य homoeopathic medicine है फेरम मेटेलिकम, जिसको फेरम मेट कहते हैं। पिक्चर मैंने यहाँ लगा दी, आप देख सकते हैं। अगर आपके बाएं कंधे में जकड़न और दर्द हो रही है, साथ में बाजू के ऊपरी हिस्से में दर्द हो रहा हो, दर्द ऐसा हो रहा हो जैसे फटा जा रहा है बाजू या कंधा फटा जा रहा है, उस स्थिति में फेरम मेट बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। साथ ही आपको ऐसा महसूस होगा कि कंधा बिल्कुल काम नहीं कर रहा है, एकदम पैरालाइज हो गया है, साथ ही कंधे में भारीपन बना रहता है, उस स्थिति में फेरम मेट बहुत उपयोगी दवा है। अगर यह लक्षण है तो फेरम मेटेलिकम 200 में 4 गोलियां सुबह, 4 गोलियां शाम को आप एक हफ्ते तक लें। अगर आपको दर्द में आराम मिलता है तो इसको लंबे समय तक 15 दिन एक महीने तक उपयोग करें, आपको कंधे के दर्द में जरूर राहत मिलेगी। तीसरी मुख्य homoeopathic medicine है ग्वायकम। अगर आपके कंधों में दर्द हो रहा है, अकड़न है, जकड़न है, साथ ही आपके गर्दन में भी जकड़न है और दर्द हो रहा है, और साथ ही कंधे का दर्द जो है आपका बढ़ के रिस्ट ज्वाइंट तक जा रहा हो, उस स्थिति में ग्वायकम बहुत अच्छी मेडिसिन है। साथ ही कंधे में स्वेलिंग हो, थोड़ा सा भी कंधा हिलाने पे बहुत तेज दर्द हो रहा हो, और गर्म से सिकाई करने पे भी तेज़ दर्द बढ़ रहा हो और ठंडे से सिकाई करने पे और आराम करने पे दर्द में अगर आराम मिल रहा हो, उस स्थिति में गुआयकम सोची जा सकती है। अब देखेंगे कि गुआयकम यूज कैसे करनी है। अगर ये लक्षण है तो गुआयकम मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि मदर टिंचर में इस्तेमाल करें। गुआयकम मदर टिंचर की पंद्रह बूंदें आधे कप गुनगुने पानी में डाल के आप सुबह, दोपहर और रात में करीब एक हफ्ते तक पिएं और अगर आपको कंधे के दर्द में राहत मिलती है तो यह दवा पंद्रह दिन से लेकर एक महीने तक लगातार पिएं, आपको कंधे के दर्द में ज़रूर राहत मिलेगी। वीडियो का अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।